नमस्ते आज के पार्ट में हम सीखेंगे आर्टिकल्स के बारे में तो आर्टिकल्स भी एक विशेशन के प्रकार है एड्जेक्टिव के प्रकार जो हो में बताते हैं कि जिस संग्या की हम बात कर रहे हैं वो संग्या, विशिष्ट है कि सामानिय है, या निशित है या अनिशित है, तो इसलिए articles भी दो तरक होते हैं, definite article यानिशित articles और indefinite articles, यानि अनिशित articles, तो definite article होता है धध और indefinite articles में है अऔर अन, तो चलिए इनके बारे में जानते हैं। सबसे पहले हम definite और indefinite articles की बीच का अंतर समझते हैं, definite articles किसी ठोस चीज या इनसान की तरफ इशारा करते हैं, यहाँ पे लिखा है, the chair is expensive, यानि ये खुरसी महंगी है, यानि एक विशिष्ट कुरसी की बात हो रही है, कि चित्र में जो खुरसी है, वो महंगी है, अब indefinite articles, तब इस्तमाल करते हैं, जब चीज या इनसान जिसकी हम बात कर रहे हैं, वो अनिश्चित है, जैसे यहाँ पे लिखा है, a scientist makes discoveries, यानि एक विज्ञानिक चीज़े खोच, चीदों की खोच करता है, यहाँ पे कोई भी विज्ञानिक हो सकता है, हम किसी निश्चित की बात नहीं कर रहे हैं, इसलिए a का इस्तमाल किया गया है, तो चलिए अब definite articles के बारे में कुछ और जानते हैं, हम अब पता करेंगे कि definite articles का हम कहां पे इस्तमाल करते हैं, तो सबसे पहले जब हम किसी ठोस या निश्चित, व्यक्ति या वस्तु की तरफ इशारा कर रहे ह तब, जैसे the bicycle you want is not available, यानि आपको जो cycle चाहिए थी, वो अभी उपलब्ध नहीं है, इसमें हम किस cycle की बात कर रहे हैं, जो आपको चाहिए, इसलिए वो निश्चित हो गए, the effil tower is made of steel, निश्चित हो गजओं चाहिए जोमसर की पर weid, इसलिए वो निश्चित निश्चित की बात कर रहे हैं, इसलिए हमने धर यूस किया हैं, और इलियाड यानि एक फेमस किताब है, यहाँ पर हम किस किताब की बात कर रहे है इलियाग और वापस हम एक निश्चित किताब की बात कर रहे है इसलिए हमने ध्व का इस्तमाल किया है फिर when a singular noun is meant to represent the whole class इसका मतलब है जब किसी singular संग्या से या singular noun से पूरे वर्ग का बोध होता है तभी भी ध्व यूज़ किया जाता है इसे उधारंड से हम बेटर समझ पाएंगे यानि गुलाब काफी खुश्पुदार है यहाँ पे रोस शब्द सारे गुलाबों का बोध कर रहा है यानि एक शब्द पूरे वर्ग का बोध कर रहा है इसलिए हमने ध्व यूज़ किया है I know how to play the piano यानि मुझे पियानो बजाना आता है यहाँ पे भी पियानो शब्द सारे पियानो जो दुनिया में उनका बोध कर रहा है इसलिए यहाँ पे ध्व यूज़ किया है चीज है तो उनके पहले भी हम धो यूज करते हैं चलिए इसके कुछ उधारण देखते हैं दसका इस ब्यूटिफुल यानि आस्मान सुन्दर है अब आस्मान एक ही होता है वैसे ही धो अर्थ इस राउंड यानि धर्ती गोल है अब यहां पे धर्ती भी एक ही है विद सूपरलेटर्स याद कीजिए हमने सूपरलेटर्स को पिछले लेक्चर में पड़ा है उसेन बोल्ट इस दा फास्टेस्ट रनर यानि उसेन बोल्ट दुनिया का सबसे तेस दौडने वाला है तो फास्टेस्ट यानि सबसे तेस दौडने वाला तो उसके पहले भी हमने धो यूज किया Mount Everest is the tallest mountain यानि Mount Everest सबसे उचा पहाड है तो tallest यानि सबसे उचा उसके पहले भी हमने धो यूज किया Ordinals के साथ अब शायद आपको ordinals पता नहीं होंगे क्या है इसके बारे में हम इसी लेक्चर के अंत में एकदम अच्छे से समझेंगे अभी आप उधारंट से समझ लीजिए अकबर वस थर्ड मोगल एंपरर थर्ड यहां पर ordinal है जो बताता है तीसरा अकबर तीसरा मोगल एंपरर था तो उसके पहले धोई उसकिया एपी जे अबदुल कलाम यानि एपी जे अबदुल कलाम भारत के ग्यारवे प्रेसिडेंट थे 11th यानि ग्यारवे तो उसके पहले धोई उसकिया इसका मतलब है कुछ वाकिया ऐसे होते है जिसमें विशेशन होते है बट वो विशेशन किस संग्या का वर्णन कर रहे है वो बताया नहीं होता है बट वो स्पष्ट होता है यानि हम आसानी से समझ सकते है ऐसे विशेशनों के पहले जो जिस संग्या का वर्णन कर रहे है वो स्पष्ट है बट वो संग्या वाकिया में है नहीं उनके पहले भी धो यूज किया जाता है तो चलिए उसे उधारण से समझते है जो शक्तिशाली होते हैं उन्हें जिम्यदार भी होना चाहिए अब जो पावर्फुल ये एक विशेशन है ये किस संग्या का वर्णन कर रहा है इंसानों का जो इंसान शक्तिशाली है उन्हें जिम्यदार होना चाहिए तो यहां पे संग्या काफी स्पष्ट है इसलिए सिर्फ विशेशन यूज़ किया है तो उसके पहले ध्वा का इस्तमाल किया संग्या का वरणन कर रहा है तो उसके पहले हमने ध्यान हम ध्यान रखने की रक्षा करने चाहिए तो यहाँ पे वापस यंघ, विषेश एंड से हमें पता है कि संध्या का वर्णन कर रहा तो उसके पहले हमने ध्वक इस्तिमाल कियो अब हम बात करते हैं इंडेफिनेट अर्टिकल की सबसे पहले यहाँ पे दो इंडेफिनेट आर्टिकल से और अन तो आपको यह confusion होगा कि कब o use करना है और कब an तो चलिए उसकी बात करते हैं तो कब an use करना है वो उस संग्या के आवाज से पता चलता है तो अगर संग्या का नाम एक vowel की आवाज से शुरू होता है तो आप an use करेंगे वोवल की आवाज क्या है तो इनकी जो आवाजे है उस आवाज से अगर वो संग्या का नाम शुरू होता है तो आप an use करेंगे यहाँ पे है an honest boy यानि एक इमांदर लड़का अब honest शब्द h से शुरू होता है पर उसमें h silent होता है और आवाज आती ओ की honest तो इसलिए an use किया जाता है क्योंकि आवाज है एक वोवल की और a horse यहाँ पे horse भी h से शुरू होता है लेकिन आवाज है her की तो इसलिए वो वोवल की आवाज नहीं है इसलिए a use किया है तो अब आप समझ के होंगे a को abuse करना है और an को abuse करना है तो चलिए अब हम जानते है कि indefinite articles कहां इस्तमाल करने चाहिए सबसे पहले जब when the person or thing referred to is uncertain और we get a sense of any यानी जिस वस्तु या व्यक्ती की बात कर रहे है वो अनिश्यत है यह general है यह सामानिय है तो इसके कुछ उधारन देखते है a student should work hard अब इसमें कोई भी चात्र हो सकता है इसका अर्थ है कि किसी चात्र को मेहनत करनी चाहिए अब यह किसी निश्यत चात्र की बात नहीं कर रहा कोई भी चात्र हो उससे मेहनत करनी चाहिए तो इसलिए indefinite article a निश्यत article a student यानी कोई भी student फिर would you lend me a pencil यानी क्या तुम मुझे कोई pencil दे सकते हो यहाँ पे भी कौनसी pencil ये निश्यत नहीं है मुझे कोई भी pencil दे दो एक pencil दो ठीक है तो इसलिए यहाँ पे भी indefinite या निश्यत article का प्रयोग किया गया है और जब हमें एक का बोध करना है कोई चीज सिर्फ एक मात्रा में है या एक नाप में है तो हम indefinite article यूज करते हैं इसका उधारन है hundred centimeters make a meter यानी 100 centimeters से एक मीटर बनता है यहाँ पे मुझे एक मीटर बोलना था तो a meter उससे एक का बोध होता है फिर I got a letter today यानी मुझे एक चिट्थी मिली आज एक चिट्थी तो इससे एक का बोध हो रहा है इसलिए a use किया गया है तो चलिए आज के lecture में हमने articles के बारे में तो जाना और अगले lecture में हम इसे और भी ज्यादा गेराई में जानेंगे हम यह देखेंगे अगले lecture में कि articles कहां इस्तमाल नहीं करते हैं आज के lecture के लिए कुछ vivid बाते कर लेते हैं तो जैसा कि मैंने पहले बताया था आज के lecture में हम cardinals और ordinals की बारे में बात करेंगे cardinal निक ऐसा number है जिससे हमें संख्या का बोध होता है जैसे 1, 1 या 3 यानि 3, 8 यानि 8, 10, 10 यानि 10 वैसी लेकिन ordinal ही कैसा number है जिससे हमें पता चलता है कि कोई वस्तू किसी list में किस ठान पर है अब इसमें किस type के numbers है first यानि पहला, second यानि दूसरा, third यानि तीसरा और वैसे ही तो चलिए अब हम देखते हैं कि हम ordinals बनाते कैसे हैं तो सबसे पहले, 1 से लेके 12 तक क्या ordinal से आपको याद रखने होगे 1 का ordinal होता है first, 2 का होता है second, 3 का होता है third, 4 का fourth, 5 का fifth, 6 का sixth, 7 का seventh, 8 का eighth, 9 का ninth, 10 का tenth, 11 का 11, 12 का twelfth, और 13 का thirteenth इसको numerical है कैसे लिखते हैं, उस नंबर को लिखी है, जैसे one, उसके बाद उसके ordinal के last दो अक्षर देखें, यहाँ पे st, वो उसके उपर डाल दीजिए, तो हो गया one st, वैसे ही two, फिर nd, तो हो गया second, फिर three, फिर rd, तो हो गया third, और ऐसे ही हर नंबर के लिए लिखेंग फिर आप एक rule याद रखिए, कि किसी नंबर का अंत होता है y में, जैसे 20, तो हम y को ie से बदलते हैं, और अंत में th जोड देते हैं, तो 20 को ordinal हो गया 20th, वैसे ही 40 का हो गया 40th, और 50 का हो गया 50th, और 20 से लेके आगे जो भी numbers है, उनके ordinal सम कैसे लिखते हैं, 21 हो गया, तो 20 को ऐसे ही लिखिए और 1 का ordinal लिखिए, तो 21 का ordinal हो गया 21st, 22 का हो गया 22nd, 23 का हो गया 23rd, वैसे ही 41 का होगा 41st, 43 का होगा 43rd, 56 का होगा 56th, तो वैसे ही आगे क्या ordinal भी आप लिख सकते हैं, सिर्फ unit place में जो number है उसका ordinal लिखिए है, 100 का हो गया 100th, 1000 का हो गया 1000th, और million का हो गया millionth, तो उमीद है कि आपको इस lecture में ordinal के बार में पता चल गया होगा, तो आज के lecture में इतना ही, जन्यवाद!